आज तक दुनिया में कोई भी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन उतनी तेजी से पॉपुलर नहीं हुआ जितनी तेजी से ISKCON हुआ है। ये है तीन साल का साधु भागवत। ना ही ये सिर्फ साधु है बल्कि भगवत गीता का प्रचार भी करता है।
A for B for C for D for E for F for
Arjun, Balram, Chaitanya, Damodar, एक चक्कर,
इसे ए फॉर एप्पल नहीं, ए फॉर अर्जुन आता है। बी फॉर बॉल या फिर बी फॉर बॉय नहीं, बी फॉर बलराम आता है। और ये हैं इंजीनियर से बने साधु दिशांत पटेल। इनके माता-पिता ने बहुत रिक्वेस्ट की, मन्नतें की, लेकिन नहीं लौटे। ये पूरी तरह से ISKCON के डिवोटी हैं।
जो बेटा बुढ़ापे का सहारा था, उसके सामने ही माता-पिता को गिड़गिड़ाना पड़ रहा है।
और ये मैं हूं जो ISKCON जाकर देखना चाहता था कि रियली वहां होता क्या है। ठीक है, लेकिन ये सब सारी चीजें मैं क्यों दिखा रहा हूं? एक्चुअली ये सारी चीजें दिखाने का मतलब यही है कि ISKCON यंगर्स को साधु क्यों बना रहा है, क्यों ISKCON इतनी जल्दी पॉपुलर हो गया, क्यों एक आईटेक बीटेक इंजीनियर ISKCON के डिवोटी हैं। क्या कोई चीन, पाकिस्तान, अफ्रीका, रूस, अरब के देशों में भगवान श्री कृष्ण की सेंटर खोलने की कल्पना कर सकता है? इन्होंने कैसे किया, इसे डिटेल में समझेंगे और इसे समझने के लिए थोड़ा ISKCON के बारे में जान लेते हैं। ISKCON टेम्पल को अंग्रेजी में international society for Krishna consciousness कहते हैं और हिंदी में इसे अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावना मृत संघ कहते हैं। ISKCON टेम्पल की शुरुआत न्यूयॉर्क शहर में स्वामी प्रभुपाद ने 1966 में किया था। इस मंदिर के कंस्ट्रक्शन का purpose education, religious consciousness, religious study, spirituality की ओर लोगों का ध्यान केंद्रित करना था। स्वामी प्रभुपाद के टायरलेस एफर्ट के कारण 10 वर्ष के शॉर्ट टाइम में ही पूरे विश्व में 107 से ज्यादा मंदिरों का निर्माण हो चुका था। इस समय ISKCON के लगभग 850 से अधिक मंदिरों के एस्टेब्लिशमेंट हो चुकी है। देखिए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को स्टेबल करने में उसके रूल्स रेगुलेशन की बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। आज तक दुनिया के कोई भी आचार्य ने ISKCON के प्रभुपाद जी के जैसा सिस्टम डिजाइन नहीं किया जिसे डिवोटी पूरी तरह से फॉलो करते हों। वह ये जानते थे कि अगर रूल्स स्ट्रिक्ट होंगे तो फॉलोअर्स कम होंगे। इस सच्चाई को जानने के बावजूद उन्होंने भक्तों के लिए स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए, लेकिन एक सिस्टमेटिक तरीके से जिसे एक लिमन भी समझ सके और फॉलो कर सके। अब जैसे इनके स्कूल्स में ही देख लो, इन्होंने एक इको फ्रेंडली सिस्टम तैयार किया है जिसमें हिंदू रिलीजन को मॉडर्न एजुकेशन के साथ ब्लेंड कर सिखाया जाता है। अब एग्जाम्पल में इस बच्चे को देखो।
A for B for C for D for.
Arjun, Balram, Chaitanya, Damodar.
अब ये बच्चा हिंदू रिलीजन के अर्जुन, बलराम, चैतन्य का भी नाम पढ़ पा रहा है और एबीसीडी भी पढ़ पा रहा है। ये स्पिरिचुअल भी है और मॉडर्न भी है और यही कारण है कि पेरेंट्स बच्चों को बेफिक्र होकर इनके स्कूलों में एडमिशन करा देते हैं।
अब मान लो कि कोई ISKCON के स्कूल में अपने बच्चे को नहीं पढ़ाना चाहता, तो इनके कुछ स्कूल्स आईसीएसई और आईएससी बोर्ड के साथ एफिलिएटेड है, जिसमें एक लेक्चर स्पिरिचुअलिटी पर भी होती है। अब मान लो आपका ISKCON से बहुत दूर दूर तक कोई वास्ता ही नहीं है, तो इनके लिए इन्होंने संडे स्कूल भी खोल रखा है, जिसमें 4 से लेकर 14 साल के बच्चों को वैदिक नॉलेज फनी और सेफ इन्वायरमेंट में दिया जाता है। इसमें संस्कृत के श्लोक, स्टोरीज और कल्चरल एक्टिविटी भी सिखाई जाती है। ISKCON के पास अपनी रेसिडेंशियल कॉलोनी भी होती है, जिसमें इनके डिवोटीज रहते हैं, जो सर मुंडवाने से लेकर सेफ्रॉन कपड़े पहनने तक रूल्स फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आप ISKCON के डिवोटी नहीं हैं और ISKCON से कुछ सीखना चाहते हैं, इनको फॉलो करना चाहते हैं, तो आप इनके नॉन रेसिडेंशियल प्रोग्राम जो सुबह 4 से 8 बजे तक का होता है उसे अटेंड कर कृष्णा कॉन्शियसनेस को फॉलो कर सकते हैं और अपने रोजाना के रूटीन में लौट भी सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप अपने नॉर्मल रूटीन को चेंज किए बिना स्पिरिचुअलिटी को फॉलो कर सकते हैं। अब एक मजे की बात यह है कि अगर आप इनके सेंटर को विजिट करते हो तो आपको ISKCON ज्वाइन करने को फोर्स नहीं करते, बल्कि ये सिर्फ आपके साथ ISKCON के बारे में ज्ञान बांटते हैं, स्पिरिचुअलिटी शेयर करते हैं और प्रसाद दिया जाता है, जिसके वजह से लोग ISKCON विजिट करते हैं। इसके पीछे कह सकता हूं कि इनमें इनका एक बिजनेस मॉडल काम करता है जो एक शॉपिंग मॉल की तरह ही काम करता है। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज आपके आसपास में एक बड़ा क्लोथिंग स्टोर है और एक मॉल भी है, आप किस में जाना पसंद करते हैं? ऑब्वियसली मॉल में। क्यों? क्योंकि जब आप एक क्लोथिंग स्टोर पर विजिट करते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको कपड़े खरीदने पड़ जाते हैं ना चाहते हुए भी, क्योंकि हम सोचते हैं कि दुकान वाला क्या बोलेगा, और कभी-कभी दुकान वाला बोल भी देता है कि अगर खरीदने नहीं थे तो इतना टाइम वेस्ट क्यों किया। लेकिन वहीं एक शॉपिंग मॉल में हमारे साथ ऐसा नहीं होता, हमारे पास फ्रीडम होता है परचेज करने की और ना करने की। शॉपिंग मॉल में आज तक एक भी ऐसा केस नहीं हुआ जिसमें पूछा गया हो कि अगर आपको खरीदना नहीं था तो टाइम वेस्ट क्यों किया, और इसीलिए मॉल में विजिटर्स ज़्यादा होते हैं और विजिटर्स ज़्यादा होने के वजह से सेल्स भी ज़्यादा होती है। ठीक वैसा ही बिजनेस मॉडल ISKCON का भी है। ये विजिटर्स को कभी मना नहीं करते विजिट करने से। ISKCON अपने प्रचार के लिए सड़कों पर, गलियों में, मॉल्स के बाहर, रेलवे प्लेटफॉर्म पर, पार्क में, पब्लिक प्लेसेस पर बुक सेल करते हुए मिल जाएंगे। ये डिवोटीज वेल एजुकेटेड होते हैं, ये किसी को भी फोर्स नहीं करते ISKCON फॉलो करने को। ये सिर्फ अपने फर्स्ट इंटरेक्शन में अपने मैसेज और कृष्णा कॉन्शियसनेस को लोगों के साथ शेयर करते हैं। और ये नेचुरल फेनोमेना है कि अगर किसी भी बात को लेकर आपको प्रेशर नहीं दिया जाता तो आप उसमें थोड़ा इंटरेस्ट लेते हैं, और ये भी एक कारण है ISKCON के पॉपुलैरिटी का। सिर्फ इतने से ही ISKCON यहां तक नहीं पहुंचा। अब बारी आती है सोशल सर्विस की। ये आपके परमानेंट हैप्पीनेस को डिस्कवर करने में मदद करते हैं। इसके लिए ये डिस्कवर योर परमानेंट हैप्पीनेस का प्रोग्राम भी चलाते हैं।
द्वारका में ISKCON यूथ फोरम है। यहाँ आपको सिखाया जाता है कि कैसे पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस किया जाता है। ये फूड फॉर लाइफ जैसा प्रोग्राम भी चलाते हैं। ये फ्री में फूड सर्व करते हैं। ISKCON आज तक 550 करोड़ प्लेट मील सर्व कर चुका है एंड स्टिल कंटिन्यूइंग। और ये कह सकता हूं कि ये सभी ISKCON को पॉपुलर बनाती है और ISKCON ज्वाइन करने को प्रेरित भी करती है। कुछ डिवोटीज इसके एग्जाम्पल हैं, लाइक अमोघ लीला प्रभु। इन्होंने एजुकेशन शुरू किया मिजोरम गैंगटॉक से। कुछ समय बाद उनका परिवार दिल्ली चला गया, इसीलिए उन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई दिल्ली से की। उनकी गिनती हमेशा होनहार छात्रों में होती रही थी। साल 2000 में 12वीं पास करने के बाद वह भगवान की तलाश में घर से भाग गए। फिर 4 महीने बाद फिर से घर वापस आए और आगे की पढ़ाई शुरू की। उन्होंने 2004 में ग्रेजुएशन किया, फिर उन्होंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की और फिर 2010 तक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की जॉब भी की। 2010 में जन्माष्टमी के दिन वे ISKCON चले गए और हमेशा के लिए कृष्ण ब्रह्मचारी बन गए। एक्चुअली अपने लाइफ में होता यह है कि जब हमें दुनिया के हर ऐसो आराम लाइक अच्छी नौकरी, गाड़ी, बंगला, हर एक चीज जब मिल जाती है, तब ज्यादातर लोगों के अंदर एक सवाल आता है कि मैं कौन हूं, मेरे जीवन का पर्पस क्या है, क्या सच में भगवान है, वगैरह वगैरह। और तब इनको इन सारे सवालों का जवाब मिलता है ISKCON में। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ ISKCON में ही इन सवालों के जवाब मिलते हैं, लेकिन यहाँ शायद आसानी से और सरल तरीके से मिलते हैं, इसीलिए ज्यादा से ज्यादा लोग ISKCON से जुड़ते चले जा रहे हैं। लेकिन इतनी सुविधाओं और फ्लेक्सिबिलिटी के बाद भी कुछ नियमों को इन्होंने स्ट्रिक्ट बनाए रखा है, जिसे ये लोग फॉलो करते हैं। नंबर 1, ISKCON के फॉलोअर्स को तामसिक भोजन करना छोड़ना होता है। इसके अकॉर्डिंग उन्हें प्याज, लहसुन, मांस मदिरा से दूर रहना होता है। नंबर सेकंड, अनैतिक आचरण से दूर रहना होता है, जैसे कि जुआ, पब, वेश्यालय पर जाना छोड़ना होता है। नंबर 3, ISKCON के फॉलोअर्स को रोजाना 1 घंटा शास्त्र अध्ययन में बिताना होता है। इसमें गीता के साथ साथ भारतीय धर्म और इतिहास से जुड़े शास्त्रों का अध्ययन करना होता है। Number 4 and most important, सभी को per day Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare की 16 बार माला जपनी होती है। इन चारों चीजों में ISKCON पूरी तरह से स्ट्रिक्ट होता है। इसके बाद भी ISKCON डिवोटी को 4:45 टू 5:30 मंगल आरती करनी होती है और तुलसी पूजा करनी होती है। 5:30 टू 7:30 जप मेडिटेशन पीरियड होता है और 7:45 टू 8 एम देवताओं को नमस्कार करना होता है। 8 एम टू 8:15 गुरु पूजा और 8:15 टू 9 एम श्रीमद् भागवतम क्लासेस चलती है और ये शेड्यूल रात के 9 बजे तक चलती है। और मजे की बात यह है कि सभी टाइम भगवान श्री कृष्ण के हैबिट्स के अनुसार ही बनाए गए हैं। तो ये सभी रीजंस है जिसके वजह से ISKCON के डिवोटी बढ़ते चले जा रहे हैं और ISKCON popular होता चला जा रहा है। आपका क्या ख्याल है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें।